Hello friends, welcome to our YouTube channel Teaching Exam Overload. दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो CTET december 2023 की क्लासेस चलती हैं, उसमें आज आपकी एसएसटी की नेक्स्ट क्लास है, जिसमें आज हम क्लास सेवन हिस्ट्री के चैप्टर नंबर सेवन को पढ़ेंगे, जिसका नाम है जनजातियाँ, खाना बदोश लोग और एक जगह बसे हुए समुदाय। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? जनजातियाँ, खाना बदोश लोग और एक जगह बसे हुए समुदाय, जो कि क्लास सेवन हिस्ट्री का चैप्टर नंबर सेवन है। चलिए फिर सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए देखते हैं इसमें पहला पॉइंट क्या है। पहला पॉइंट है कि पंजाब में खोखर जनजाति तेरहवीं और चौदहवीं सदी के दौरान बहुत प्रभावशाली हो गई थी। तो अगर प्रश्न बनेगा कि खोखर जनजाति कहाँ निवास करती थी, पंजाब में, और यह तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी के दौरान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई थी। यहाँ बाद में गक्खर लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए थे। यहाँ बाद में गक्खर समुदाय के लोग बहुत इंपॉर्टेंट हो गए थे पंजाब क्षेत्र में। उनके मुखिया कमाल खान गक्खर को बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। तो यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि गक्खर जनजाति का मुखिया था कमाल खान गक्खर, इसको बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। मनसबदार क्या था? अकबर के समय में एक प्रशासनिक पद था, अकबर के समय काल में प्रशासनिक पद था। तो अगर प्रश्न बनेगा किस गक्खर मुखिया को अकबर ने मनसबदार बनाया था, तो कमाल खान गक्खर को बनाया था। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है उत्तर पश्चिम में एक और विशाल शक्तिशाली जनजाति थी बलोच। ध्यान रखिएगा, उत्तर पश्चिम क्षेत्र में एक और विशाल जनजाति थी बलोच। ये लोग अलग अलग मुखियों वाले कई छोटे छोटे कुलों में बटे थे। ये लोग क्या था, कई कुलों में बटे थे ना। कुल क्या होता है कि एक छोटा सा जो ग्रुप होता है, जिन जो एक कुल देवता को पूछते हैं वो कुल कहा जाता है। तो बलोच जनजाति कई कुलों में बटी हुई थी। पश्चिम हिमालय में गड्डी गडरियों की जनजाति थी। अगर प्रश्न बनेगा कि गड्डी जनजाति कहाँ की है, तो वह पश्चिम हिमालय की है और यह गडरियों की जनजाति रहती थी। उपमहाद्वीप के सुदूर उत्तर पूर्वी भाग में भी नागा, अहोम और कई दूसरी जनजातियां निवास करती थी। तो इसमें बताया गया है कि जनजातियां का नाम बताया गया और उससे संबंधित क्षेत्र। तो उत्तर पश्चिम क्षेत्र में बलूच रहते थे जो कई कुलों में बटे हुए थे। पश्चिमी हिमालय में गड्डी रहते थे जो गडरियों की जनजाति थे, और उत्तर पूर्वी भाग में नागा जनजाति, अहोम जनजाति और भी कई अन्य जनजातियाँ रहती थी। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है कि मौजूदा बिहार और झारखंड के कई इलाकों में बारहवीं सदी तक चेर सरदार शाहियों का उदय हो गया था। तो बिहार और झारखंड क्षेत्र में बारहवीं शताब्दी तक क्या हुआ था, चेर नाम के एक सरदारी वंश का उदय हो गया था। बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मान सिंह ने पंद्रह सौ इक्यानवे में चेर लोगों पर हमला किया। तो बादशाह अकबर जो था, सम्राट अकबर, उसका प्रसिद्ध सेनापति था राजा मान सिंह, उसने पंद्रह सौ इक्यानवे में चेर लोगों पर हमला किया था। आगे देखते हैं, और उन्हें परास्त किया था, उन्हें हराया था। औरंगजेब के समय में मुगल सेनाओं ने चेर लोगों पे कई किलों पर कब्जा किया। तो औरंगजेब के समय में क्या हुआ, चेर लोगों के कई किलों पे मुगल साम्राज्य ने कब्जा कर लिया और इस जनजाति को अपने अधीनस्थ बना लिया और इसको अपना गुलाम बना लिया, अपने अधीन कर लिया। इस क्षेत्र में रहने वाली महत्वपूर्ण जनजातियां में मुंडा और संथाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस क्षेत्र में कुछ और प्रमुख जनजातियां थी जैसे कि मुंडा और संथाल। यद्यपि ये उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे और ये मुंडा और संथाल जनजातियाँ उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है कि कर्नाटक और महाराष्ट्र की पहाड़ियाँ कोली, बेरात तथा कई दूसरी जनजातियों के निवास स्थान थे। तो अगर प्रश्न बनेगा कि कोली और बेरात जनजातियाँ कहाँ निवास करती थी, तो कर्नाटक और महाराष्ट्र में निवास करती थी। इनकी पहाड़ियों में इनका निवास स्थल रहता था। कोली लोग गुजरात के कई इलाकों में भी रहते थे। ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र और गुजरात आदि से संबंधित इलाकों में कोली जनजाति रहती थी। कुछ और दक्षिण में कोरागा, वेतर, मारवाड़ और दूसरी जनजातियों की विशाल आबादी थी। दक्षिण में भी कोरागा, वेतर, मारवाड़ और दूसरी जनजातियां निवास करती थीं। भीलों की बड़ी जनजाति पश्चिमी और मध्य भारत में फैली थी। ध्यान रखिएगा, भील जो थे वो कहाँ रहते थे, बहुत इंपॉर्टेंट थे, ये पश्चिम और मध्य भारत में थे। ध्यान रखिएगा, पश्चिम और मध्य भारत में कौन सी जनजाति निवास करती थी, तो भील। तो अगर प्रश्न बनेगा कि कोली जनजाति कहाँ निवास करती थी, तो महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात के क्षेत्र में। बेरात भी कर्नाटक और महाराष्ट्र में निवास करती थी। और दक्षिण की कुछ अन्य जनजाति हैं कोरगा, वेतर, मारवाड़, इन ये जनजातियाँ दक्षिण में निवास करती थी। और भील कहाँ निवास करती थी, पश्चिम और मध्य भारत में निवास करते थे भील के लोग। आगे देखते हैं, आगे दिया गया है कि बंजारा लोग सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी खाना बदोश थे। खाना बदोश क्या होता है कि जिनका एक निवास स्थल नहीं होता, लगातार घूमते रहते हैं। तो बंजारा लोग कौन थे, सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी खाना बदोश लोग थे। इनका कारवां टांडा कहलाता है। ध्यान रखिएगा, पीवाईक्यू है। प्रश्न था कि टांडा क्या होता है, तो बंजारे लोगों का जो कारवां होता है, कारवां मतलब क्या होता है कि एक जो ग्रुप होता है, उस ग्रुप को क्या कहा जाता था, टांडा कहा जाता था। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बंजारों का ही इस्तेमाल नगर के बाजारों तक अनाज की ढुलाई के लिए करते थे। तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण प्रणाली लाई थी और उसमें बंजारे लोगों का मदद लेता था वह, और वह अनाज की ढुलाई इन्हीं लोगों से करवाता था। बादशाह जहांगीर ने अपने संस्मरण में लिखा कि बंजारे विभिन्न इलाकों से अपने अपने बैलों पर अनाज लेकर जाकर शहरों में बेचते हैं। तो बादशाह जहांगीर ने अपने संस्मरण में क्या लिखा है कि जो बंजारे लोग होते थे वह विभिन्न इलाके में जाते थे, अपने बैलों से अनाज लेकर जाकर बेचते थे, मतलब व्यापारी होते थे। सैन्य अभियानों के दौरान वे मुगल सेना के लिए खाद्यान्नों की ढुलाई का काम करते थे। और जब सैन्य योजना होती थी, सैन्य अभियान होते थे, मतलब युद्ध आदि होते थे, तो मुगल साम्राज्य को जो अनाज पहुंचाया जाता था इन बंजारों के ही मदद से पहुंचाया जाता था। आगे देखते हैं कि किसी भी विशाल सेना के लिए एक लाख बैल अनाज ढोते होंगे। तो किसी भी विशाल सेना के लिए कम से कम इतने बैल लगते थे, एक लाख बैल अनाज ढोने के लिए लगते थे। तो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था कि बंजारे सबसे लोग महत्वपूर्ण व्यापारी खाना बदोश होते थे और इनके कारवां को टांडा कहा जा, कहा जाता था। अलाउद्दीन खिलजी बंजारों को क्या कैसे इस्तेमाल करता था, अपने बाजार में जो अनाज का ढुलाई का काम होता था वो बंजारों से करवाता था। और जहांगीर ने भी अपने संस्मरण में लिखा है कि बंजारे विभिन्न इलाकों में अपने बैलों से क्या करते थे, अनाज ले जाकर बेचते थे और मुगल सेना में जब सैन्य अभियान करना होता था तो ये अनाज की आपूर्ति करते थे। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं कि ग्यारहवीं और बारहवीं सदी तक आते आते क्षत्रियों के बीच नए राजपूत गोत्रों की ताकत में काफ़ी इजाफा हुआ। तो ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि क्षत्रिय के नए नए कुलों का उदय हुआ, इनकी ताकत में काफ़ी इजाफा हो गया था। उनमें से कौन प्रमुख थे, हूण, चंदेल, चालुक्य और कुछ दूसरी वंश के परंपराओं से आते थे। तो इसमें कौन कौन प्रमुख हो गए थे, हूण, चंदेल, चालुक्य और कुछ अन्य लोग भी थे। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट है मोस्ट इंपॉर्टेंट, अब गोंड और अहोम के बारे में दिया गया था। इस चैप्टर में थोड़ा पॉइंट्स कम थे, ध्यान रखिएगा इस चैप्टर में पॉइंट्स कम बनते हैं। आपको देखे ही, आप देखे ही होंगे कि किसी चैप्टर में बहुत ज़्यादा पॉइंट्स बन जाते हैं, किसी में बहुत कम, तो ये बहुत कम वाला पॉइंट था, लेकिन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट जो जो थे उसको मैंने ले लिया है। तो गोंड जनजाति के बारे में दिया गया था, जिसमें जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था चलिए देखते हैं। गोंड लोग गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में रहते थे। ध्यान रखिएगा दक्षिण भारत का जो क्षेत्र था यहाँ गोंडवाना प्रदेश पड़ता था, तो गोंड लोग गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में रहते थे। वे स्थानांतरित कृषि अर्थात जगह बदल बदल कर खेती करते थे। ये स्थानांतरण कृषि जिसे कर्तन और दहन कृषि भी कहा जाता है, आप ज्योग्राफी की क्लास एनसीईआरटी की देख लीजिएगा, उसमें आप पढ़े होंगे। विशाल गोंड जनजाति के कई छोटे छोटे कुलों में भी बटी थी। तो ये गोंड जनजाति जो थी कई छोटे छोटे कुलों में भी बटी थी। प्रत्येक कुल का अपना राजा या राय होता था, और प्रत्येक कुल का क्या होता था, अपना राजा या फिर राय होता था, जिसे राजा को ही राय कहा जाता था। जिस समय दिल्ली के सुल्तानों की ताकत घट रही थी, उसी समय कुछ बड़े गोंड राज छोटे गोंड सरदारों पर हावी होने लगे। तो जिस समय जो दिल्ली के सुल्तानों की ताकत कम हो रही थी, तो जो बड़े गोंड राज थे वह छोटे गोंड सरदारों पर हावी होने लगे। और अकबर के शासनकाल में एक इतिहास अकबरनामा में उल्लेखित है। तो अकबर के शासनकाल का जो इतिहास है अकबरनामा, उसमें उल्लेखित है कि गढ़ कटंगा के गोंड राज में सत्तर हज़ार गाँव थे। तो गढ़ कटंगा के जो गोंड राज था उसमें कितने गाँव थे, सत्तर हज़ार। इतनी ताकत इनकी इस समय तक बढ़ चुकी थी। आगे देखते हैं, इन राज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था केंद्रीकृत हो रही थी। ध्यान रखिएगा, इन राज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था केंद्रीकृत हो रही थी। राज्य गढ़ों में विभाजित थे। राज्य जो थे वह गढ़ में विभाजित थे, जैसे कि कटंगा राज्य गोंडवाना राज पूरा हो जाता था, उसमें बाद एक गढ़ होता था, जिसमें से एक गढ़ इसमें बताया गया है कटंगा गढ़ था, जिसमें सत्तर हज़ार गाँव होते थे। आगे देखते हैं, हर गढ़ किसी खास गोंड कुल के नियंत्रण में था। आगे लिखा गया है कि हर गढ़ जो होता था, जैसे कि गढ़ कटंगा का ही उदाहरण दिया गया है, किसी खास गोंड कुल के नियंत्रण में था। ये पुनः चौरासी गांव की इकाइयों में विभाजित थे। ये चौरासी गांव की इकाइयों में विभाजित होते जाते थे, मतलब जितने भी गांव होते थे चौरासी चौरासी गांव में उन्हें बांट दिया जाता था और इन्हें चौरासी कहा जाता था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे देखते हैं, चौरासी का विभाजन बरहोतों में होता था, जो बारह बारह गाँवों को मिलाकर बनाए जाते थे। उसके बाद जो चौरासी गाँवों को बांटा जाता था उसमें भी सात विभाजन और कर दिया जाता था बारह बारह गाँव को, जिसको बरहोत कहा जाता था। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे है कि गोंड सरदारों को अब राजपूत के रूप में मान्य मान्यता प्राप्त होने की चाहत हो गई। तो गोंड सरदार अब क्या चाहते थे कि जिस प्रकार राजपूत हम लोगों को राजपूत की मान्यता प्राप्त हुए, हमें भी राजपूत माना जाए, हम भी राजपूतों के रूप में कार्यभार संभालें। इसलिए गढ़ कटंगा के गोंड राजा अमन दास ने संग्राम शाह की उपाधि धारण की। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर प्रश्न बनेगा किस गढ़ कटंगा के शासक ने संग्राम शाह की उपाधि धारण की थी, तो राजा अमन दास ने। उसके पुत्र दलपत ने महोबा के चंदेल राजपूत राजा सालवाहन की पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से विवाह किया। तो राजा अमन दास के पुत्र दलपत ने महोबा के चंदेल शासक जो थे राजा सालवाहन, उनकी पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से विवाह किया। दलपत की मृत्यु कम उम्र में ही हो गई। तो दलपत की जो मृत्यु थी उनकी मौत कम उम्र में ही हो गई।
और रानी दुर्गावती बहुत योग्य थी, रानी दुर्गावती बहुत योग्य थी और उसने अपने पाँच साल के पुत्र वीर नारायण के नाम पर शासन की कमान संभाली। उसने क्या किया, अपने पाँच साल पुत्र वीर नारायण के नाम पे ही शासन करती थी, मतलब नाम वीर नारायण का था लेकिन शासन उसकी माता रानी दुर्गावती करती थी, जो कि दलपत की पत्नी थी। आगे देखते हैं, आगे है उसके समय में राज्य का एक और अधिक विस्तार हुआ। उसके समय में राज्य का और अधिक विस्तार हुआ। 1565 में आसिफ खान के नेतृत्व में मुगल सेनाओं ने गढ़कटंगा पर हमला कर दिया। तो 1565 में आसिफ खान के नेतृत्व में, ध्यान रखिएगा अकबर का शासनकाल था, आसिफ खान को भेजा गया था गढ़कटंगा पर हमला करने के लिए। रानी दुर्गावती ने इस, इसका जमकर सामना किया और रानी दुर्गावती ने इसका जमकर सामना किया था। उसकी हार हुई और उसने समर्पण करने की बजाय मर जाना बेहतर समझा। उसकी हार हो गई और उसने मर जाना बेहतर समझा, ना कि हारने से। उसका पुत्र भी तुरंत बाद लड़ता हुआ मारा गया और उसका पुत्र भी तुरंत ही मारा गया। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर प्रश्न बनेगा कि राना, रानी दुर्गावती किसके शासनकाल में मुगल, मुगल से युद्ध की थी, मुगलों से, तो अकबर के शासनकाल में की थी। अकबर से लड़ाई हुई थी और अकबर ने आसिफ खान को भेजा था, 1565 में यह लड़ाई हुई थी। आगे देखते हैं, आगे है गढ़कटंगा एक समृद्ध राज था। गढ़कटंगा एक समृद्ध राज था। इसने हाथियों को पकड़ने और दूसरे राज्यों में उनका निर्यात करने के व्यापार में खासा धन कमाया था। तो इसका जो मुख्य व्यापार का केंद्र था क्या था? हाथियों को पकड़ना, उनको प्रशिक्षित करना, उनको व्यापार करना। जब मुगलों ने गोंडों को हराया तो उन्होंने लूट में बेकीमती सिक्के और हाथी बहु बहुयात में हथिया लिए। तो जब मुगलों ने गोंडों को जीत लिया तो क्या हुआ कि धन तो मिला ही, हाथियों भी बहुत वो जीत लिए। आगे देखते हैं, और शेष वीर नारायण कर लीजिएगा, वीर नारायण के चाचा चंद्र शाह को दे दिया। उसने एक भाग को अपने कब्जे में कर लिया मुगल साम्राज्य ने, और बाकी क्या किया, वीर नारायण के जो चाचा थे चंद्र शाह को दे दिया और क्या किया, गढ़कटंगा को अपने अधीन लेकिन बनाए रखा। आगे देखते हैं, अब हमारी दूसरी इंपॉर्टेंट जनजाति है अहोम, जो असम क्षेत्र में रहती थी। ध्यान रखिएगा असम म्यांमार आदि क्षेत्र में। देखते हैं, अहोम लोग मौजूदा म्यांमार से आकर तेरहवीं सदी में ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे। तो अहोम लोग तेरहवीं शताब्दी में म्यांमार से आकर ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे। उन्होंने भूइयों, जिन्हें भूस्वामी कहा जाता था, लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके नए राज की स्थापना की। तो उन्होंने जो वहाँ के भूस्वामी थे उनकी पुरानी राजनीतिक व्यवस्था को ख़त्म किया और नए राज की स्थापना की। सोलहवीं सदी के दौरान उन्होंने चुटियों और कोच के राज्यों को अपने राज में मिला लिया। तो सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ, उन्होंने चुटियों को 1523 में और कोच हाजों को 1581 में हराया और अपने राज में मिला लिया। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सोलह सौ बासठ में मीर जुमला के नेतृत्व में मुगलों ने अहोम राज पर हमला किया। तो सोलह सौ बासठ में भी क्या हुआ, अहोम राज पर हमला किया। ध्यान रखिएगा, सोलह सौ बासठ में मीर जुमला ने अकबर काल, अकबर का शासनकाल था, मुगलों ने नेतृत्व कौन किया था, मीर जुमला ने अहोम राज पर हमला कर दिया था। बहादुरी से सामना करने के बावजूद अहोम लोगों की पराजय हुई। बहादुरी से ये लोग लड़े, बहुत बहादुरी से लड़े, लेकिन हार इनकी ही हुई। आगे देखते हैं, आगे है कि अहोम समाज कुलों में विभाजित था। अहोम समाज कुलों में विभाजित था जिन्हें खेल कहा जाता था। ना रखिएगा, इन्हें क्या कहा जाता था? खेल कहा जाता था। वहाँ दस्तकारों की बहुत कम जातियाँ थी, वहाँ दस्तकारों की बहुत कम जातियाँ थी और इसलिए अहोम क्षेत्र में दस्तकर निकटवर्ती क्षेत्र आए थे। ध्यान रखिएगा, इसलिए क्या हुआ कि अहोम क्षेत्र में दस्तकर निकटवर्ती क्षेत्र जो आसपास के क्षेत्र थे वहाँ से आए थे। आगे देखते हैं, एक खेल के नियंत्रण में प्रायः कई गांव होते थे। ध्यान रखिएगा, एक खेल के नियंत्रण में प्रायः कई गांव होते थे और खेल किन्हें कहते थे? अहोम साम्राज्य में जो कुलों विभिन्न कुलों में विभाजित था और उन्हें प्रत्येक कुल को क्या कहा जाता था? खुल कहा जाता था और प्रत्येक खेल के नियंत्रण में प्रायः कई गांव होते थे। किसानों को अपने ग्राम समुदाय के द्वारा जमीन दी जाती थी। किसानों को अपने ग्राम समुदाय के द्वारा जमीन दी जाती थी। समुदाय की सहमति के बगैर राजा तक इसे वापस नहीं ले सकते थे। ध्यान रखिएगा कैसी व्यवस्था थी कि किसानों को अपने ग्राम समुदाय के द्वारा जमीन दी जाती थी और समुदाय की सहमति के बगैर राजा भी इसको वापस नहीं ले सकते थे। आगे देखते हैं, अहोम राज बेगार पर निर्भर था। अहोम राज बेगार पर निर्भर था। राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता था वे पाइक कहलाते थे। अब देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रश्न बनेगा कि अहोम राज में पाइक क्या था? तो अहोम राज बेगार अर्थात बेगारी करवा के वहाँ काम करवाया जाता था और राज के जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता था उन्हें पैसा भी नहीं दिया जाता था, वे पाइक कहलाते थे। आगे देखते हैं, आगे हमारा आज का लास्ट पॉइंट है कि बुरंजी नामक ऐतिहासिक कृतियों को पहले अहोम भाषा में और फिर असमियों में लिखा गया था। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि बुरंजी नामक ऐतिहासिक कृतियों को पहले अहोम भाषा में ट्रांसलेट किया गया, फिर असमिया भाषा में लिखा गया। चलिए फिर इसी के साथ आज के इस सेशन को हम समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के अन्य सेशन भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही इसके चार चैप्टर और बचे हैं, जैसे ही चार चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे इसकी पीडीएफ लगातार बन रही देख रहे हैं, जैसे जैसे क्लास हो रही है वैसे वैसे पीडीएफ भी बन रही है और जैसे ही इसकी क्लास समाप्त हो जाएगी क्लास सेवन की, वैसे ही आपको पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको सारी पीडीएफ वहीं मिलेंगी। चलिए फिर धन्यवाद।